कभी आपने मालगाड़ी के डब्बे गिने हैं क्या? अगर गिने होंगे तो परेशान हो गए होंगे, क्योंकि मालगाड़ी में इतनी लंबी होती है ये मालगाड़ी कि डब्बे गिनते गिनते ही औंधी आने लगती है, ऊँगने लगते हैं आप। लेकिन अब अगर डब्बे गिनने बैठिएगा तो आपको नींद आ जाएगी। नमस्कार, darsh news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। रेलवे ने ब्रह्मास्त्र चला दिया है। जी हाँ, रेलवे ने ब्रह्मास्त्र चला दिया है। रेलवे तमाम तरह के नए नए प्रयोग कर रहा है, उस प्रयोग में ब्रह्मास्त्र चलाया गया है। अब ये ब्रह्मास्त्र है क्या, सबसे पहले आपको वो वीडियो दिखाते हैं और वीडियो थोड़ा कंटिन्यूटी में देखिए। तीन मिनट का वीडियो है, देखिए, थकिएगा मत, डब्बे गिनिएगा तो थक जाइएगा। तो देखिए पहले।
तो वीडियो आपने देख लिया, यही रेलवे का ब्रह्मास्त्र है। जी हाँ, कल तक आप मालगाड़ी के डब्बे गिनते गिनते थक जाते थे, अब वैसी वैसी चार मालगाड़ियां एक ही साथ जुटकर चल रही हैं और यही रेलवे का ब्रह्मास्त्र है। नई तकनीक है और इस नई तकनीक के जरिए रेलवे खुद को और भी मजबूत बनाने की कोशिश में लगा है। दरअसल ये ब्रह्मास्त्र चार मालगाड़ियों को जोड़कर बनाया गया है। दरअसल ये एक मालगाड़ी है जिसमें चार मालगाड़ियों के डब्बे, अगर आप कल्पना कीजिए कि एक मालगाड़ी के डब्बे गिनते गिनते आप परेशान हो जाते हैं, तो इन चार मालगाड़ियों के डब्बे गिन कैसे पाएंगे आप। तो खैर ये चार मालगाड़ियों का जो डब्बा है, लगभग इसकी लंबाई पौने तीन किलोमीटर है, पौने तीन किलोमीटर। जी हाँ, आप कल्पना करके भी सोचेंगे तो लगेगा कि पौने तीन किलोमीटर लंबी रेलगाड़ी, मालगाड़ी है। दरअसल ये ट्रैक पर दौड़ेगी, दौड़ रही है और इसका ट्रायल कर लिया गया है। रेलवे ने ब्रह्मास्त्र चला दिया है। हम आपको बताएं, ये तस्वीरें हमने आपको दिखाई, इसके बारे में थोड़ा और डिटेल में आपको बता देते हैं। 232 डिब्बे जोड़े गए हैं इसमें, इस ब्रह्मास्त्र में। हम आपको बताएं कि मंगलवार को रेलवे ने 232 डिब्बों की ये ट्रेन चलाई है, मालगाड़ी जोड़कर पंडित दीनदयाल उपाध्याय जो रेल मंडल है, उस मंडल के गंज ख्वाजा स्टेशन से डेहरी ऑन सोन होते हुए धनबाद तक चलाया गया। आपको बताएं कि डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर का निर्माण किया गया है मालगाड़ियों को दौड़ाने के लिए, माल ढुलाई के लिए। और माल ढुलाई के लिए वो जो ट्रैक है सबसे ज़्यादा उस पर, उस ट्रैक पर मालगाड़ियां चलती हैं और उसी ट्रैक पर, उस महत्वपूर्ण ट्रैक पर इस महत्वपूर्ण ब्रह्मास्त्र को छोड़ा गया है, चलाया गया है। हम आपको बताएं कि इसका ट्रायल रन कर लिया गया, 232 डिब्बों को एक साथ जोड़कर चलाया गया है। अब आप डब्बे गिनने की भूल मत कीजिएगा, क्योंकि इतनी लंबी मालगाड़ी है, पौने तीन किलोमीटर है, अगर आपके सामने से गुजर रही है तो देखते देखते आपको औंधी यानी ऊँघते ऊँघते नींद भी आ जाएगी। तो ऐसे में आप ये भूल मत कीजिएगा डब्बे गिनने की। डब्बा आपको बता देते हैं, 232 डिब्बों की ये मालगाड़ी है, रेलवे का ब्रह्मास्त्र है। हम आपको बताएं कि इसका नाम ब्रह्मास्त्र दिया गया है और इसके परिचालन के एक दिन पहले सोमवार को इसी कॉरिडोर में एक साथ तीन मालगाड़ियों का संयोजन कर त्रिशूल छोड़ा गया था। त्रिशूल भी चलाया गया था और अब ब्रह्मास्त्र चलाया गया है। त्रिशूल में तीन गाड़ियों का, तीन मालगाड़ियों का संगम किया गया था और अब इसमें चार मालगाड़ियां हैं। तो इससे फायदा क्या होगा? अंठावन अंठावन डब्बों की तीन मालगाड़ियां जोड़ी गई थी, अब चार जोड़ दी गई। वैसे में आप समझ सकते हैं कि 232 डिब्बों को खींचकर इंजन लेकर जाएगा तो रेलवे की ताकत कितनी बढ़ जाएगी। एक बार में इतने सारे डब्बों को ढोया जाएगा तो कितने माल की ढुलाई एक बार में हो जाएगी। कम ताकत में ज़्यादा मुनाफा यानी कम लागत में ज़्यादा मुनाफा का कॉन्सेप्ट जो है रेलवे पालेगा इस ब्रह्मास्त्र के जरिए। तो रेलवे ने ब्रह्मास्त्र छोड़ा है, हम आपको बताएं। और आपको बताएं कि ये जो मामला जो ये निकल कर सामने आई तस्वीरें, इसके बारे में हाजीपुर जोन के सीपीआरओ यानी मुख्य जनसंपर्क पदाधिकारी सरस्वती चंद्र ने बताया कि डीडीयू से सोननगर, जपला, गढ़वा होते हुए धनबाद के टोरी स्टेशन तक ये ट्रेन गई। अंठावन डिब्बों की एक मालगाड़ी 690 मीटर लंबी होती है और इस ट्रेन में 232 डब्बों को जोड़कर ट्रायल किया गया। त्रिशूल के बाद ब्रह्मास्त्र छोड़ा गया रेलवे के द्वारा और अब इसका ट्रायल किया गया है और सफल ट्रायल किया गया है, हम आपको बताएं। और चार बॉक्सन रैक का संयोजन कर लगभग पौने तीन किलोमीटर लंबे ब्रह्मास्त्र लॉन्ग हॉल मालगाड़ी का परिचालन किया गया। ट्रेन डीडीयू के गंजख्वाजा से रात लगभग इक्कीस बजकर सत्रह मिनट पर रवाना हुई। धनबाद के मंडल के टोरी के लिए रवाना हुई और लगभग सैंतीस दशमलव पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बीडी सेक्शन होते हुए 335 किलोमीटर की यात्रा कर ब्रह्मास्त्र गढ़वा रोड होते हुए धनबाद मंडल के तोरी स्टेशन पर सात पच्चीस बजे पहुंच गई। तो ब्रह्मास्त्र सफल रहा है। त्रिशूल के बाद रेलवे ने ब्रह्मास्त्र छोड़ा और रेलवे का ये ब्रह्मास्त्र सफल रहा है। और आपको बताएं कि व्यस्तम रेल मंडल है, ये जो डीडीयू का रेल मंडल है, वहां से मालगाड़ियों का परिचालन बड़े पैमाने पर किया जाता है। और वैसी स्थिति में अब ब्रह्मास्त्र के चलने से रेल परिचालन को जो है, अगर यूं कहा जाए, गतिमान रखा जाएगा, सुचारू रूप से चलाया जाएगा और एक साथ ही ज्यादा बड़े पैमाने पर माल की ढुलाई हो सकेगी। तो रेलवे को बड़ी सफलता मिली है ब्रह्मास्त्र के जरिए। और अब आगे आगे और भी बहुत सारी रेल योजनाएं हैं और इसमें Bihar की भूमिका भी काफी अहम है, क्योंकि ये कॉरिडोर जो है UP से शुरू होकर Bihar होते हुए झारखंड तक गया है। तो ऐसी स्थिति में Bihar से ब्रह्मास्त्र चल गया है। बने रहिए darsh news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।